Hello and welcome my dear soul family. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपनों के साथ सुरक्षित होंगे। आज की रीडिंग में हम देखने की कोशिश करेंगे इस समय इस पर्सन की क्या करंट फीलिंग्स है, क्या महसूस कर रहे हैं ये पर्सन आपके लिए, क्या इनकी करंट फीलिंग्स है। कार्ड्स आने शुरू आ गए हैं। अपने पर्सन का नाम लेते रहिए, अपने पर्सन का नाम लेते रहिए। ऐसा लग रहा है कि इस वक्त आपके जो पर्सन हैं वो काफ़ी ज़्यादा खुश लग रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट महसूस कर रहे हैं खुद में ही। और मुझे लगता है कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं दिन रात अपने काम को बढ़ाने की, या फिर ये बोल लीजिए कि अपने करियर को आगे बढ़ाने की। जितना भी इन्होंने पिछले कई दिनों में काम किया है, इन्होंने खुद के लिए किया है, बहुत मेहनत की है अपने वर्क लाइफ में। ऐसा लग रहा है ये दिन रात बहुत ज़्यादा बिज़ी रहते हैं और अपने कामों में ही ज़्यादातर ये उलझे रहते हैं, जिसकी वजह से ये पर्सन अपनी ग्रोथ को लेके बहुत ज़्यादा खुश है। और मुझे लग रहा है कि ये बहुत ज़्यादा अभी मजाकिया हो गए हैं और बहुत ज़्यादा खुश भी रहने लगे हैं। ओवरऑल जो भी इन्होंने किया है, अपना जो साम्राज्य खड़ा किया है, उस बात को लेके ये बहुत ज़्यादा खुश हैं। हो सकता है कि इनका कोई एग्ज़ाम हो जिसका कोई रिज़ल्ट आया हो, उसको लेके भी ये व्यक्ति जो है बहुत ज़्यादा अपने आप पे गर्वित महसूस कर रहे हैं। एक चीज़ और मैं देख रही हूँ यहाँ पे, ठीक है, कुछ और कार्ड्स ले लेते हैं, फिर आपको बताते हैं कि हमें क्या पता चल रहा है। Letting go, turning in, the fool, isolation. ऐसा लगता है कि ये पर्सन अपने करियर को लेके, अपने काम को लेके काफ़ी ज़्यादा खुश तो हैं, लेकिन एक चीज़ मैं आपको भी बहुत ढंग से बता दूं कि ये पर्सन ना कुछ कुछ इनकी ख़राब आदतें नज़र आ रही है। ऐसा लग रहा है कि जब इनको कोई चीज़ मिल जाती है या फिर जब ये किसी के साथ होते हैं, किसी ग्रुप में होते हैं, कोई चीज़ जब ये हासिल कर लेते हैं ना, तो ये दूसरों को ना बहुत छोटा समझने लगते हैं और दूसरों को बहुत ज़्यादा नीचा दिखाने लग जाते हैं। ऐसा लग रहा है कि ये उन लोगों के बारे में मजाक उड़ाने लग जाते हैं कि अरे इनके पास तो ये चीज़ है नहीं, और या फिर ये बोलने लग जाते हैं कि अरे अरे देखो बेचारे को, या किसी का भी मजाक उड़ाने लगते हैं। ये चीज़ मुझे नज़र आ रही है। तो दूसरों का मजाक उड़ाना, अपने सामने कुछ भी ना समझना, खुद को बहुत ज़्यादा महान समझना, और ये व्यक्ति जो हैं बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर भी दूसरों के सामने बताते हैं। एक चीज़ और मैं बोल रही हूँ यहाँ पे, ये भले ही काम में अपने आप को कितना भी बिज़ी रख ले, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये पर्सन लव लाइफ को लेके बहुत ज़्यादा चिंतित रहता है और इसकी लव लाइफ में कुछ भी सही नहीं लग रहा। अगर लव लाइफ की बात बोली जाए, ये पर्सन बहुत ज़्यादा अनलकी यहाँ पे दिख रहा है। ऐसा लग रहा है कि अपनी लाइफ में सब कुछ हासिल करने के बाद, पाने के बाद, यहाँ ये इंसान मात खाया हुआ है।
ऐसा लगता है कि आज भी ये पर्सन आपको बिल्कुल भी नहीं भुला पाया है। पास्ट की मेमोरी इसको इतना ज़्यादा परेशान करती है, इतना ज़्यादा इसको हॉन्ट करती है। ये इंसान बस कोशिश करते रहते हैं किसी तरीके से पास्ट को भूलने की, भूलने की बहुत ज़्यादा कोशिश करते हैं। और कभी-कभार जब इन पे इनके जो इमोशन है वो हावी होने जब लगते हैं ना, तो लग रहा है कि ये पर्सन बहुत ज़्यादा ऐसा महसूस करते हैं खुद में कि नहीं, वक्त के साथ साथ ये कर लेंगे, ये अकेला रह लेंगे, ज़िंदगी भर अकेला रह लेंगे, लेकिन ये झुकेंगे नहीं, ये आपके पास नहीं आएंगे, आपसे खुद ब खुद बात नहीं करेंगे। जब कभी-कभी आपकी बहुत ज़्यादा याद आती है, ये पर्सन बिल्कुल फूल वाली एनर्जी में आ जाते हैं। लगता है कि ये अजीब अजीब हरकतें करने लगते हैं, किसी को कुछ ना कुछ बोलने लगते हैं, या फिर ये मान लीजिए ये पर्सन का आपा बिल्कुल भी अपने काबू में नहीं रहता है। ये पर्सन किसी से कुछ भी बोलते हैं, आपके बारे में बातें करने लगते हैं, जाके किसी अजनबियों से बात करना शुरू कर देते हैं। मतलब ये अपने मन में और अपनी लाइफ में एडवेंचर लाने की कोशिश कर रहे हैं इस वक्त, क्योंकि इनको आपकी याद तो खूब आ रही है, खूब कस के याद आ रही है। और कल रात को ये बहुत फूट फूट के रोए हैं, देख लीजिए बहुत अच्छी तरीके से। ये पर्सन अकेले में, यानी कि कल वैलेंटाइन डे की जो रात है जब बीती है, ये पर्सन पूरे दिन पूरी रात आपको लेके रोते रहे हैं, रोते रहे हैं और आपकी याद में डूबे हुए हैं। मुझे ऐसा लगता है इन्होंने कल जो है किसी से भी बात नहीं की है और किसी से की बात, किसी से भी बात करने की इनकी हिम्मत इसलिए नहीं हो रही क्योंकि ये बिल्कुल आपकी यादों में डूबे हुए हैं। लेकिन ये दूसरों के सामने ये इंसान इसलिए जाने से कतरा रहा है क्योंकि ये इंसान चाहता है इस वक्त कि इनकी हालत के बारे में किसी को भी अंदाज़ा ना हो। ये चाहता नहीं है कि इनके बारे में लोग जानें, ये चाहता नहीं है कि लोग इनको कमज़ोर समझें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू रीडिंग आ गई है। ओके, द एम्परर। ये इंसान अपने फादर से बहुत डरता है, बहुत ज़्यादा डरता है। फादर हो सकते हैं, कोई भी इनकी हेड ऑफ द फैमिली हो सकती है, उनसे ये बहुत डरते हैं। अपनी फैमिली मेम्बर्स के सामने इस पर्सन की मजाल नहीं है विद्रोह करने की। बस ये ऊपर ऊपर से दूसरों के सामने हीरो बनते हैं, लेकिन असल में देखा जाए तो ये बहुत ज़्यादा सताए हुए हैं। अपनी फैमिली के द्वारा ही इन पे बहुत ज़्यादा प्रेशर डाला गया है, जिसकी वजह से, जिसके दबाव में आके इस पर्सन ने ऐसे कदम लिए हैं, ऐसे मूव लिए हैं। लेकिन ये पर्सन इस चीज़ को लेके इतना ज़्यादा शर्मिंदा रहता है कि वो किसी से इस बारे में नहीं बताते हैं। वो इसलिए नहीं बताते क्योंकि ये चाहते नहीं हैं कि घर की चार दीवारी की बात बाहर आए और लोग इनको जज करें। ऐसा ये बिल्कुल भी नहीं चाहते हैं। मुझे यहाँ पे साफ दिखाई दे रहा है जो ये आपके पर्सन हैं वो इतने ज़्यादा दो मुँहे हैं कि ये बाहर तो बहुत ज़्यादा अबंडेंस दिखाते हैं, खूब लड़के लड़कियों के साथ घूमना, मजाक मस्ती, मज़े करना, सेलिब्रेशन करना, बहुत हैपनिंग हैपनिंग सी तस्वीरें डालना, सोशल मीडिया पे अपने आप को बहुत ज़्यादा रिच दिखाना, इनको लोगों के सामने शो ऑफ करने में बहुत मज़ा आता है। जो असल में नहीं है वो बढ़ा चढ़ा के दिखाने में मज़ा आता है। कई बार तो ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन जो है ऐसा बताते हैं अपने घर वालों के बारे में कि इनके घर वाले बहुत कूल हैं, इनके घर वाले राज़ी खुशी से जिससे ये चाहेंगे उससे शादी करा देंगे, क्योंकि ये चाहते हैं लोगों की नज़र में इनकी इमेज मतलब अच्छी रहे, लोग इनको बहुत अच्छा माने। लेकिन अगर असल में देखा जाए इस पर्सन की लाइफ में बिल्कुल उल्टा चलता है। ये पर्सन, मैंने बोला, अपने घर वालों से बहुत डरते हैं, उनके सामने इनकी एक ना चलती। आपको लेके ये पर्सन कुछ ज़्यादा ही सीरियस है, हद से ज़्यादा सीरियस है। कुछ भी कर लो, इस पर्सन के दिमाग से आपका जो नशा है वो कभी नहीं उतर सकता, कभी ना ही उतरेगा। बट ये पर्सन आपको बताएगा नहीं, वो अलग बात है। इस वक्त करंटली ये पर्सन पता नहीं क्यों ऐसा सोच रहे हैं कि आप अगर इनके लाइफ पार्टनर होते तो शायद आप अभी अपने बच्चों के चेहरे देख रहे होते। जी हाँ, मुझे ऐसा लग रहा है, ना जाने क्यों ये पर्सन फैमिली को आगे बढ़ाने के बहुत ज़्यादा सपने देख रहे हैं। कल की रात इनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल थी, बहुत मुश्किल से बीती, सारी चीज़ें वो याद कर रहे थे और इस समय वो कितना ज़्यादा मजबूर है आपके पास ना आने के कारण, वो चीज़ भी ये पर्सन एनालाइज करके बहुत ज़्यादा दुखी हो रहे थे। इनका अल्टीमेट गोल यही है कि वो आपको पाना चाहते हैं, वो आपसे शादी करना चाहते हैं, वो घर भी बसाना चाहते हैं। लेकिन इस पर्सन के हाथ पांव बंधे होने के कारण, इस पर्सन में हिम्मत ना होने के कारण ये सारी चीज़ें हो रही है। और ये चीज़ साफ है कि ये जो पर्सन है वो कहीं ना कहीं अंदर से बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं। हर चीज़ को लेके पहले इनके जो डरावने थॉट्स हैं इनको आगे की ओर बढ़ने नहीं देते। इस पर्सन ने बहुत कुछ झूठ बोला है आपसे, इस पर्सन ने बहुत कुछ छुपाया है। क्रिएशन, मन इनका बहुत है आपके साथ रहने का, मन इनका बहुत है। आप दोनों के रिश्ते में लास्ट में जब आप दोनों का बिल्कुल ब्रेकअप हो रहा था, बिल्कुल ब्रेकअप होने की कगार पे था, मुझे लग रहा है कि बहुत ही बिटर स्वीट बात चल रही थी, बहुत कड़वी कड़वी बातें भी चल रही थी, लेकिन एकदम से ऐसा होता था कि सारा माहौल जो है इमोशनल हो गया, मजाक से भर गया, हंसी से भर गया, एक दूसरे को छेड़ने से भर गया। लेकिन आप दोनों को ही पता चल रहा था कि कुछ ना कुछ यहाँ पे गड़बड़ ज़रूर हो रही है। आपने हमेशा इस रिश्ते को खींचने की कोशिश की है, आपके हमेशा प्रेयर्स में ऐसा रहा है, आपने हमेशा प्रार्थना ये चीज़ की की है कि कुछ भी करके मेरे पर्सन को मेरे पास ला दो। इस वक्त भी जब भी आप प्रेयर करते हो, आप हमेशा यही मांगते हो कि मेरे पर्सन वापस आ जाएं, मेरे पर्सन मेरे पास आ जाएं, और उनके बिना बहुत अधूरा महसूस करते हो। लेकिन आप कभी भी बाहर वालों को दिखाते नहीं हो। आपके अंदर एक अलग ही साइलेंट बैटल चल रही है जो दुनिया नहीं जानती।
आपको सब इस इंसान के रूप में जानते हैं जिसकी लाइफ में सब कुछ है और वो अपनी लाइफ में बखूबी बहुत ज़्यादा खुश हैं और अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा अबंडेंट है, लेकिन कोई ये चीज़ नहीं जानता कि कौन सी चीज़ आपको अंदर से बहुत परेशान कर रही है, आपको कभी भी सोने नहीं देती, आपको कभी भी पूरा पूरा महसूस नहीं होता, हमेशा आधा अधूरा लगता है। इतनी अचीवमेंट्स हुई है, इतनी खुशियाँ आई है, इतने सारे काम बने हैं आपके इस साल, पिछले साल भी ये मान लीजिए, लेकिन आपके मन में हमेशा से यही रहा है कि अगर ये पर्सन भी होते, अगर इनका साथ भी होता, मेरे चाहने वाले पर्सन, मेरे पसंद के पर्सन अगर मेरे साथ होते तो आज कुछ बात ही कुछ और होती और मज़ा सा आ जाता। आपके दिमाग में हमेशा यही चलता रहता है और कभी भी कंप्लीट फीलिंग नहीं दिखाई दे रही है। गाइडेंस देख लेते हैं यूनिवर्स की तरफ से, एंजल्स की तरफ से गाइडेंस देख लेते हैं। Endings are inevitable, tree let them go. ठीक है, लेटिंग गो आपके लिए इस साल का सबसे बिगेस्ट लेसन है। लेटिंग गो, लेटिंग गो सीखना है। देखिए साफ सीधी बात है, कोई चीज़ नहीं हो रही उसको पकड़ के मत बैठिए, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट किया है आपने पास्ट में भी। जो चीज़ नहीं हो रही है उसको थोड़े टाइम के लिए नज़रअंदाज करके आपको अपने प्रेजेंट में ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि जब भी आप पास्ट को सोच सोच के अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, आप ये भूल जा रहे हो आपके आसपास जो फूल खिल रहे हैं, जो प्रेजेंट में, देखिए पीछे से आवाज़ आई, शंख भी बजा, पूरी तरीके से आपके लिए ये डिवाइन गाइडेंस है कि पीछे से आपके जो फूल खिल रहे हैं इस वक्त आप उसको इग्नोर कर रहे हो, तो ये चीज़ भी जाती जा रही है, मिस आउट कर रहे हो बहुत कुछ, मिस आउट नहीं करना है। एंडिंग्स आर इनेविटेबल, कोई भी चीज़ जब ख़त्म होती है आपको बहुत दुख होता है, किसी को छोड़ के जाना हो या कोई चीज़ भी ख़त्म होती है, कोई चेंजेस आ रहे हैं। इलेवन इलेवन देख लिया मैंने, सब लिख दीजिए कमेंट सेक्शन में इलेवन इलेवन एंजल्स के लिए, और एक दिल बना दीजिए, हार्ट बना दीजिए रेड कलर का। तो अगर कोई चीज़ ख़त्म हो रही है तो इसका मतलब ये है कि वो ख़त्म नहीं हो रही, एक नई चीज़ की शुरुआत होने जा रही है। तो उसे इस प्रकार से देखना है, ना कि उस पर उदास होना है, क्योंकि जो चीज़ ख़त्म हो रही है, दोनों कार्ड्स बहुत ज़्यादा रिलेटेबल है, वो चीज़ आपके लिए एक नई बिगनिंग लेके आ रही है। वो आप तभी देख पाओगे जब आप अपने आसपास को लेके बहुत ज़्यादा अवेयर रहोगे। तो आप प्रेजेंट में जियो, ठीक है। इस पर्सन की करंट फीलिंग्स को हमने देखा, कौन सी चीज़ आपसे रेजोनेट कर रही है कमेंट सेक्शन में बता के ज़रूर जाना। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। God bless you and love you all.